जाए। तो चलिए आज मैं आपको बताती हूँ एक और वशीकरण का अचूक, सरल और शक्तिशाली उपाय। अगर आपकी शादी रुकी हुई है, आपकी सगाई रुकी हुई है, आपकी शादी नहीं हो पा रही है, लड़की को या लड़के को किसी को भी अपने वश में करना चाहते हैं, आपका प्यार आपसे नाराज हो गया है, रूठ कर कहीं दूर चला गया है, आपके बच्चों की शादी की कहीं बात नहीं बन रही है, या आपके व्यापार में लगातार आपको नुकसान झेलना पड़ रहा है, और खासकर हर किसी का सपना होता है कि वे विदेश यात्रा पर जाए। अगर आपकी विदेश यात्रा में रुकावटें आ रही हैं तो आपके सारे कार्य यानी कि सभी प्रकार के बिगड़े हुए कार्य बनाने के लिए ये वशीकरण का उपाय बहुत ही कारगर साबित होगा। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ इस उपाय में आपको क्या करना होगा, और खासकर ये उपाय आप घर में ही कर सकते हैं जिसमें आपका ज़्यादा खर्चा भी नहीं होगा। तो घर में रखी कुछ सामग्रियों का इस्तेमाल करके इस वशीकरण को बहुत आसान तरीके से किया जा सकता है। आपने कभी ये सुना है कि लौंग के द्वारा वशीकरण किया जा सकता है? सुना ही होगा, क्योंकि अक्सर जादू टोना टोटके में लौंग का बेहद अच्छे तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। तो जो मैं आज आपको उपाय बताने जा रही हूँ यह भी लौंग के द्वारा ही किया जाएगा। आपको जिसके लिए चाहिए होगी लौंग, आपको लेनी होंगी सात लौंग। जी हाँ, आपको सात लौंग लेनी होंगी और आपको लेना होगा काले रंग का धागा। इस तरीके से काले रंग का धागा आपको लेना होगा। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको करना क्या होगा। बहुत ही आसान उपाय है, घर में कर सकते हैं, समझने में आसान है। सिर्फ मात्र सात लौंग, एक काला धागा और एक मंत्र। अगर आपने इस उपाय को कर लिया तो यकीन मानिए आपका जीवन आसान बन जाएगा, आपके सभी बिगड़े हुए कार्य बन जाएंगे और लंबे समय से जिन भी कार्यों में बाधाएं आ रही है, रुकावट आ रही है, वह सब दूर हो जाएंगी और आपका रास्ता सरल बन जाएगा। उपाय मैं आपको बताती हूँ आपको किस तरीके से करना है। आपको लौंग लेनी है और लौंग लेने के बाद जो काले रंग का धागा है आपका, उस धागे पर आपको लौंग को बांध देना है। आपको इस तरीके से एक माला बनानी है, यानी कि सात लौंग आपको इस काले धागे में बांधनी है। लेकिन एक चीज का ध्यान रखें कि जब भी आप लौंग बांधें तो मंत्र का उच्चारण करें। जितनी बार आप लौंग बांधेंगे उतनी बार आपको मंत्र का उच्चारण करना होगा। सात लौंग लेनी है, सात बार आपको मंत्र का उच्चारण करना होगा। मंत्र मैं आपको बता देती हूँ कि आपको कौन सा मंत्र पढ़ना है, लेकिन उसके लिए सबसे पहले जब आप लौंगे बांधें तो उनको बांधने से पहले अपने हाथ में लें, अपनी आंखें बंद करें और बंद करके उस व्यक्ति का नाम बोलें जिसको आप अपने वश में करना चाहते हैं। उसका नाम अपने मन में सोच लें।
ऐसा करने से वह व्यक्ति आपके वश में हो जाएगा, आपके बिगड़े हुए काम जल्दी से जल्दी बन जाएंगे। तो मंत्र मैं आपको बताती हूँ कि मंत्र कौन सा है और मंत्र आपको कैसे पढ़ना है। तो देखिए, चलिए सर मंत्र पे आ जाते हैं।
चिबिया।
ठीक है, तो देखिए इसे आगे पढ़ू ना, ठीक है।
हाँ।
तो देखिए, ये तो मैंने आपको बता दिया है कि सात बार आपको मंत्र को पढ़ना है। काले धागे में हर बार लौंग बांधनी है। आपने एक लौंग बांधी, मंत्र पढ़ा, दूसरी लौंग बांधी, मंत्र पढ़ा, तीसरी लौंग बांधी, मंत्र पढ़ा। ऐसा आपको सात बार करना है। मंत्र है आपका जो आपको पढ़ना है, जिभ्या आगु अमृत वसे सा। एक बार और रिपीट कर देती हूँ, लिख लीजिए, जिभ्या आगु अमृत वसे सा। ये मंत्र आपको उच्चारित करना है, यानी कि इस मंत्र का आपको उच्चारण करना है और लौंग बांधते जानी है, लौंग के अंदर गांठ लगाते जानी है और ऐसे माला तैयार हो जाएगी आपकी एक। आप जब इस माला को बना लेंगे तो ये जो माला है, इस माला को ले जाकर आप पीपल के पेड़ पर बांध दें, यानी कि पीपल के पेड़ की टहनी पर आपको इसको बांधना है। और ध्यान रखिए, ये उपाय आपको शनिवार के दिन ही करना है। शनिवार के दिन शाम को छह बजे के बाद जब आप इस उपाय को करने जाएंगे, इस लौंग की माला को पीपल की टहनी में बांधने जाएंगे, तो एक चीज का बेहद ध्यान रखें जो मैं आपको हमेशा बताती हूँ, पीछे मुड़कर बिल्कुल ना देखें, सीधे जाएं, उपाय करें और सीधे अपने घर वापस आ जाएं। यकीन मानिए, अगर आप लव मैरिज करना चाहते हैं, बिगड़े हुए कार्यों को बनाना चाहते हैं, तो वह सारे कार्य आपके सिद्ध हो जाएंगे। और अगर आप इस उपाय से जुड़ी हुई कोई भी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारे गुरुजी से बात कर सकते हैं। गुरुजी के नंबर लगातार आपकी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं, आप हमारे गुरुजी से संपर्क कर सकते हैं और उपाय करने की विधि या फिर मंत्रों के बारे में जानकारियां प्राप्त कर सकते हैं। फिलहाल लूंगी आपसे आज्ञा। जय माता दी।